अक्टूबर माह के पहले दो दिन तुला राशि के लोगों के लिए कैसे होने वाले हैं। जय माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। और आज की इस वीडियो में मैं बात करूंगी 1 अक्टूबर और 2 अक्टूबर के तुला राशि फल के बारे में। इन दो दिनों में ग्रहों की स्थिति क्या होगी, इन दो दिनों में किस तरह के योग बनेंगे, क्या नक्षत्र होंगे, किन ग्रहों का राशि परिवर्तन होगा और किन ग्रहों की युति होने वाली है, तो सारी जानकारी मिलेगी इन दो दिनों के बारे में आपको हर क्षेत्र की, शिक्षा, स्वास्थ्य, करियर, नौकरी, दुकान, हर एक चीज़। और साथ में वीडियो के अंत में उपाय भी, शुभ रंग भी और इन दो दिनों का शुभ समय भी। तो वीडियो को लास्ट तक देखें। चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करके जुड़ जाएं हमारे चैनल के साथ, क्योंकि यहाँ आपको अपनी राशि से जुड़ी हर जानकारी समय पर या समय से पहले मिलती है। तो इन दो दिनों के तिथि नक्षत्र की यदि बात की जाए तो देखिए बहुत ही ज़्यादा जो ग्रहों का परिवर्तन है, जो संयोग है, वो इन दो दिनों में बनने वाले हैं। अब ये 1 अक्टूबर का जो दिन है, कृष्ण पक्ष की द्वितीय तिथि से शुरुआत होगी, लेकिन सुबह 9:40 तक ही द्वितीय तिथि रहेगी, उसके बाद तृतीया लग जाएगी। श्राद्ध पक्ष चल रहे हैं तो तिथि के अनुसार अपने पितरों का श्राद्ध जरूर करते रहें। अश्विनी नक्षत्र रहेगा, व्याघात नाम का योग बना हुआ है। चंद्रमा मेष राशि में मौजूद हैं, लेकिन मेष राशि में यहाँ चंद्रमा के साथ गुरु और राहु भी बैठे हैं। एक तो हो गया यहाँ पर इन तीनों ग्रहों का त्रिग्रही योग। दूसरा, जब भी चंद्र गुरु के साथ आते हैं तो गजकेसरी योग बनाते हैं, और ये जो गजकेसरी योग होता है ये गज के समान ही ताकत रखने वाला होता है, पैसे की आवक को बढ़ाने वाला, पैसे को अपनी तरफ खींच कर लेकर आने वाला। अब दूसरी चीज़ आती है, सूर्य जो है वो कन्या राशि में विराजमान है। कन्या राशि में मंगल पहले से बैठे हैं, तो दो ग्रह तो थे ही, लेकिन इस 1 अक्टूबर के दिन बुध का भी राशि परिवर्तन कन्या राशि में होगा, जो कि बुध की अपनी राशि है, उच्च राशि है। अब उच्च राशि में जब यहाँ बुध आएंगे तो सूर्य जब भी बुध के साथ होते हैं तो बुधादित्य राजयोग बनाते हैं। तो अब यहाँ बन गया बुधादित्य राजयोग और तीन ग्रह कन्या राशि में हो गए। तो इस तरह से छह जो ग्रह हैं वो दो ही राशियों में विराजमान है। एक मेष राशि में त्रिग्रही योग है, एक कन्या राशि में त्रिग्रही योग बना हुआ है। इसके अलावा सर्वार्थ सिद्धि योग भी बनने वाला है यहाँ। अब 2 अक्टूबर पर आ जाते हैं। तो 2 अक्टूबर सोमवार का दिन, कृष्ण पक्ष की तृतीया तिथि सुबह 7:30 तक, उसके बाद चतुर्थी लग जाएगी। भरणी नक्षत्र रहेगा और हर्षण नाम का योग बनेगा 10:30 तक, उसके बाद वज्र नाम का योग बनेगा। चंद्रमा मेष राशि में है इस दिन, लेकिन इसी दिन चंद्रमा का राशि परिवर्तन भी होगा। सूर्य कन्या राशि में विराजमान है, यानी कि छः के छः ग्रह अभी भी ऐसे ही स्थिति में बैठे हुए हैं।
सूर्य हस्त नक्षत्र में विराजमान है। अब यहाँ 2 अक्टूबर को भी एक ग्रह का राशि परिवर्तन है, जो कि है शुक्रदेव। शुक्र जो है वो अभी तक कर्क राशि में थे, लेकिन अब वो आ जाएंगे सिंह राशि में। आपके ग्यारहवें भाव में शुक्र का राशि परिवर्तन हो जाएगा। दोनों ही दिनों में योगों की भरमार है और ग्रहों का राशि परिवर्तन भी है, जिससे कई तरह के योगों का और निर्माण हो गया। तो ये हमारी ग्रहों की स्थितियां हैं और इनका जो प्रभाव है वो कैसा होगा चलिए जानते हैं। एक अक्टूबर की पहले मैं बात करूंगी तो इस दिन मैं बता दूं स्वास्थ्य आपका अच्छा है। आपकी जो ऊंची बौद्धिक क्षमताएं हैं वो आपको हर तरह की कमियों से लड़ने में सहायता करने वाली हैं। देखिए, सिर्फ सकारात्मक विचारों के जरिए आप किसी भी तरह की समस्या से निजात पा सकते हैं। जो पॉजिटिव थॉट्स होते हैं वो आपको एक शक्ति देते हैं कि आपके अंदर पॉजिटिविटी होगी तो आप हर एक चीज़ को आसानी से ठीक कर पाएंगे, प्रॉब्लम से भी को भी सॉल्व कर पाएंगे, आप अच्छे विचार भी आपके पास होंगे। जहां नेगेटिविटी आई वहां चीज़ें और ज़्यादा माइनस में चली जाएंगी। जीवन साथी से पैसों से जुड़े किसी मुद्दे को लेकर बहस ज़रूर हो सकती है। हो सकता है कि बहस हो जाए, लेकिन हो सकता है कि आप धैर्य रखते हुए चीज़ों को संभाल भी लें। अब यहाँ खर्चे का भी योग है, लेकिन जो शाम का समय इस दिन होगा, बढ़िया योजना बनाकर आप इस दिन को खुशनुमा बना देंगे। अब प्रेम का बुखार चढ़ने वाला है इस राशि के उन जातकों के ऊपर जो प्रेम संबंध से जुड़े हुए हैं। आज आप बहुत अच्छा अनुभव कर पाएंगे। बिना किसी को अवगत कराए ही आज आपके घर में किसी दूर के रिश्तेदार की एंट्री भी हो सकती है, यानी आज मेहमानों के आने का दिन भी है। अब इस दिन जीवन साथी का जो प्रेम है वो आपके ऊपर ऐसे बारिश की तरह महसूस होगा, यानी वैवाहिक जीवन बहुत उत्तम दिखाई दे रहा है, बहुत ही ज़्यादा पारिवारिक जीवन भी बहुत हसीन दिख रहा है। यात्रा पर जा सकते हैं, यात्रा पर कुछ अच्छे लोगों से मुलाकात हो सकती है या फिर किसी हसीन अजनबी से मुलाकात हो सकती है जो अच्छे अनुभव करा सकती हैं। तो मैं कह सकती हूँ ये दिन ना आपके लिए बहुत उत्तम है। अब देखिए योगों की अगर मैं बात करूँ तो सर्वार्थ सिद्धि योग, बुधादित्य योग और गजकेसरी योग और दो जगह त्रिग्रही योग। ऐसे योग जब बनेंगे तो हर एक ग्रह का अपना एक अलग प्रभाव होगा, युति करने के बाद अलग प्रभाव होगा। अब जो तुला राशि के जातक हैं, तो तुला राशि के जातकों के लिए देखिए देखा जाए तो जो चंद्रमा की स्थिति है वो कहाँ है? मेष राशि में त्रिग्रही योग बना हुआ है। अब यहाँ मेष राशि में जो त्रिग्रही योग है ये कहीं ना कहीं जो जो ये तुला राशि के जातक हैं इनके दिन की शुरुआत से और अंत तक आपके जो एक फोकस है ना उसको बनाने में आपकी मदद करेंगे। रचनात्मक चीज़ों में ज़्यादा आपको फ़ायदेमंद चीज़ें दिखाई देंगी, हर समस्या का समाधान आप निकाल पाएंगे और साथ ही कुछ आ, मुद्दों को नज़रअंदाज करने की बजाय उनका समाधान निकालने की कोशिश आप खुद से करें। सुबह को 10 बजे के बाद ही चीज़ें आपके लिए अच्छी होनी शुरू हो जाएंगी। महत्वपूर्ण कार्य आपके लिए इस समय अच्छा रहेगा सुबह 10 बजे से 12 बजे तक। और हाँ, शुभ रंग आपके लिए पीला होने वाला है।
येलो कलर आप आज अगर आप पहनते हैं तो वो आपके लिए सारी चीज़ों को बढ़ाने वाला होगा। अब 2 अक्टूबर की बात करेंगे। 2 अक्टूबर का दिन चंद्रमा मेष में ही है, शुक्र का राशि परिवर्तन होगा जो आपके राशि के स्वामी भी हैं और आपके ग्यारहवें भाव में भी आ रहे हैं। इस दिन आपके आसपास के कुछ लोग आपको कुछ गुमराह करने की कोशिश कर सकते हैं, तो थोड़ा सा सावधानी रखें। हो सकता है आप उनकी चाल को ना समझ पाएँ, लेकिन आपको महसूस होगा कि कुछ गड़बड़ तो ज़रूर है और ऐसी स्थिति में आपको थोड़ा कंट्रोल करना है। साथ में तुनक मिजाजी नहीं बरतनी है, तुनक मिजाजी बरतेंगे तो वो आपके लिए ही जो परेशानी खड़ी कर सकती है। बाकी पारिवारिक स्थिति अच्छी रहेगी। आज आप खुला खर्चा करते दिखाई दे रहे हैं और साथ में गैर ज़रूरी खरीदारी बंद करते हुए चलें। कोई आपको आज बड़ी अच्छी सलाह दे सकता है तो उसकी सलाह को ज़रूर सुनें। शुक्र जो कि आपके लाभ भाव में आए हैं वो अच्छे रिजल्ट आपको देने वाले हैं, उत्तम रिजल्ट आपको देने वाले हैं। आज किसी ऐसे व्यक्ति से मिलेंगे जिनका अपने माता-पिता से परिचय कराने में आपको संकोच नहीं होगा। प्रेम जीवन की शुरुआत हो सकती है, विवाह की बातें भी यहाँ चल रही हैं, प्रेम विवाह की बातें भी चल सकती हैं। आपके अभिभावक आपकी पसंद से बहुत खुश होंगे क्योंकि आपके वह पार्टनर आपके साथ-साथ आपके घर वालों की भी खातिर करेगा। रिश्तों को आगे बढ़ाएंगे, शादी की तैयारियां भी शुरू हो सकती हैं, तो काफ़ी अच्छा ये दिन रहने वाला है। और देखिए श्राद्ध पक्ष चल रहे हैं अभी जो कि 15 दिनों तक के लिए होते हैं, तो अपने पितरों की जो तिथि है उसके हिसाब से आप श्राद्ध ज़रूर करें, उसका जो प्रभाव बहुत अच्छा होता है। और जीवन में बहुत सी चीज़ें ऐसी होती हैं जिनको आप संभाल नहीं पाते हैं, जिनका पता नहीं होता है, ऐसी चीज़ें इन पितृपक्षों में संभाली जा सकती हैं। इसलिए मैंने कहा तिथि के अनुसार श्राद्ध करें, तिथि नहीं पता है तो सर्वपितृ अमावस्या के दिन आप श्राद्ध करें। किसी भी भूखे को किसी भी दिन इन श्राद्ध पक्ष में आप खाना खिला सकते हैं। मजदूर को खाना खिलाएं, अपाहिज को खाना खिलाएं, जो देख नहीं सकता उसको खाना खिलाएं, तो उसका जो बेनिफिट है वो आपको अलग ही तरीके से देखने को मिलेगा। हर चीज़ों का रिजल्ट होता है। जब आप दान पुण्य करते हैं, गरीबों की सेवा करते हैं, हर चीज़ का इफेक्ट आपके जीवन पर पड़ता है, क्योंकि हर एक चीज़ से ग्रह जुड़े हुए हैं और दोष भी जुड़े हुए हैं, हर एक चीज़ जुड़ी हुई है। तो इसीलिए किसी भी चीज़ को आप ये ना सोचें नहीं ऐसा करने से नहीं होगा। समय का लाभ उठाएं और साथ ही चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें।